राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों में शनिवार और रविवार को भी भीषण ठंड पड़ सकती है। ऐसे में मौसम विभाग ने दिल्ली-एनसीआर समेत उत्तर भारत में दो जनवरी तक घना से घना कोहरा छाए रहने का अनुमान जताया है। शुक्रवार को लगातार तीसरे दिन भी दिल्ली समेत उत्तर भारत में घना कोहरा छाया रहा। इसके चलते 250 से भी ज्यादा उड़ानें प्रभावित हुई, जिनमें अकेले दिल्ली में करीब 238 फ्लाइट शामिल है। वहीं 125 से ज्यादा ट्रेनों के संचालन पर भी इसका असर पड़ा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी ने दिल्ली-एनसीआर के साथ ही पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के कुछ हिस्सों में कोल्ड डे की स्थिति का पूर्वानुमान जताया है। आईएमडी ने 2 जनवरी तक उत्तर भारतीय राज्यों में कोहरे के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। खैर, आपको बता दें कि कोल्ड डे तब होता है जब लगातार दो दिन न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो और अधिकतम तापमान सामान्य से 4.5 से 6.4 डिग्री सेल्सियस कम हो। तो वहीं देश की राजधानी दिल्ली में शुक्रवार को न्यूनतम तापमान 10.7 डिग्री और अधिकतम तापमान 19.8 डिग्री सेल्सियस रहा है। घने कोहरे से परिवहन सेवाओं पर भी काफी असर पड़ा है। हालांकि दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सुबह के समय दृश्यता मामूली सुधार के साथ करीब 150 मीटर तक पहुंच गई है। उड़ानों के आवागमन में देरी हुई तो कोई उड़ान लेकिन रद्द नहीं हुई। इधर आपको बता दें कि चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर भी 14 उड़ानें रद्द करनी पड़ी। वहीं नए साल के जश्न के साथ बर्फबारी का लुत्फ उठाने की उम्मीद को लेकर उत्तराखंड के धनोल्टी, कनातल पर्यटन स्थलों पर पहुंचने वाले पर्यटकों को मौसम की बेरुखी मायूस कर सकती है। अगले चार पांच दिनों तक मौसम शुष्क रहने का पूर्वानुमान है। तो वहीं मौसम विभाग की माने तो अगले हफ्ते उत्तर भारत के कुछ राज्यों में बारिश, तो वहीं पहाड़ों पर बारिश के साथ बर्फबारी मुसीबत और बढ़ा सकती है। ऐसे में बढ़ती ठंड और न्यू ईयर पर लोगों का प्लान बिगाड़ सकती है। खैर, आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में 30 और 31 दिसंबर को हल्की बारिश और बर्फबारी का अनुमान है। पहाड़ों पर बर्फबारी और बारिश के चलते नए साल पर ठंड बढ़ सकती है। तो वहीं लेह में आज 30 दिसंबर को ही पारा लुढ़क कर माइनस सात पहुंच गया है। तो वहीं श्रीनगर की बात की जाए तो श्रीनगर में भी तापमान शून्य से नीचे माइनस टू और पहलगाम में माइनस पाँच पर पहुंच गया है। घने कोहरे ने सड़क के साथ साथ रेल और फ्लाइट्स की स्पीड पर ब्रेक लगा दिया है। घने कोहरे के चलते कई इलाकों में विजिबिलिटी जीरो तक पहुंच गई है। तो अभी के लिए केवल इतना ही। देश और दुनिया के ऐसी तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ InKhabar पर। नमस्कार।